क्यों बच्चों, कैसी लगी आपको ये ताल सुर के साथ कविता? हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, मस्त लगी ना? आपको भी इसी तरह से ये कविता लय सुर ताल के साथ यहाँ पे वापिस दोहरानी है। समझ में आ गया? चलो, तो ये कविता बहुत ही अच्छी है और समझने में भी बहुत अच्छी है और आसान भी है। मैंने आपको इसके शब्दार्थ जो है वो भी आपको लिख के दिए हैं, आपने लिखे होंगे, उनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दो, क्योंकि जो कठिन शब्द होंगे तो उनके अर्थ अगर आपके सामने हो तो आपको जल्दी से समझ में आ जाता है। चलो, किताब निकाल के बैठे हैं ना आप लोग सब? चलो किताब रखो सामने, मैं अभी पढ़ा रही हूँ। हमारी कविता का नाम मैंने आपको बताया है, बसंती हवा है। लेखक का नाम है केदारनाथ अग्रवाल। मैंने उनका भी परिचय आपको करवा के दिया है। मेरे पास जो था यहाँ पे हमारी किताब में भी उनका परिचय दिया है थोड़ा सा, वो भी आप ध्यान से पढ़ो। और अभी हम कविता की ओर चलते हैं। चलो, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ। बड़ी बावली हूँ बड़ी मस्त मौला, नहीं कुछ फिक्र है बड़ी ही निडर हूँ। जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ, मुसाफिर अजब हूँ, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ। तो ये देखो, मैंने अभी आपको एक पहला पद पढ़ के यहाँ पे सुनाया है, आप भी पढ़ो। मैं आपको थोड़ा सा टाइम देती हूँ। मैंने जो शब्दों का उच्चारण किया है आपने अभी सुना है, तो आप भी यहाँ पे थोड़ी देर में ये पढ़ के ले लो। मैं इसका जो सरल अर्थ है मैं आपको बताती हूँ। हो गया पढ़ के बच्चों? बहुत ही आसान है, कुछ शब्द है उनके उच्चारण भी ठीक से कीजिए। चलो, तो मैं आपको बताती हूँ इसका सरल अर्थ क्या होता है। देखो, हवा हूँ हवा में, यहाँ पे हवा कह रही है। देखो यहाँ पे किताब में भी दिखाया है कि जैसे कि एक दो तीन वाइट कलर के लाइन्स है, सफ़ेद कलर के, जैसे कि मानो वो हवा जैसे दिखाया है और यहाँ पे वो बोल रही है, बराबर है ना? तो हवा कह रही है कि हवा हूँ हवा मैं, और कौन सी हवा हूँ मैं? बसंती हवा हूँ। तो बसंती का मतलब मैंने आपको बताया है, वसंत ऋतु की हवा है ये। और वो कह रही है कि मैं हवा हूँ हवा, बसंती हवा हूँ, बसंत ऋतु में बहने वाली मैं हवा हूँ।
सुनो बात मेरी, वो कह रही है, सब लोग सुनो बात मेरी, मैं बड़ी ही अनोखी हवा हूँ। वो सबको कह रही है कि लोगों सुनो मेरी बात, मैं बड़ी अनोखी हवा हूँ, मस्त मौला हूँ। मैंने यहाँ पे मस्त मौला का भी अर्थ आप लोगों को बताया है। मस्त मौला का अर्थ क्या है? मन मौजी, है ना? तो वो मन मौजी हवा है और वो सबको कह रही है कि सुनो बात मेरी, अनोखी हवा हूँ मैं। किसी, मुझे किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं है। नीचे वो कह रही है, नहीं कुछ फिक्र है, बड़ी ही निडर हूँ। यहाँ पे वो कह रही है कि मुझे कोई फिक्र नहीं है, मैं एकदम निडर हूँ। ऐसे यहाँ पे हवा कह रही है कि उसे कोई कोई चिंता नहीं है, किसी भी प्रकार की चिंता नहीं है। ना ही मुझे किसी का डर है। वो जिधर चाहती है उधर घूमती रहती है। देखो, अगर आपके घर में भी हवा आ रही है बाहर से तो वो आपको पूछ के आती है क्या कभी? नहीं आती है। वो बोलती है कि मैं अंदर आऊँ क्या? नहीं, वो किधर से भी हमें आती है। जब हमें नहीं चाहिए होता है तो भी वो आ जाती है हवा। तो किसी को पूछती नहीं हूँ, वो एकदम बिना चिंता किए हुए सब जगह पे घूमती है और वो किसी से डरती भी नहीं है। ऐसे वो खुद हवा कह रही है कि मैं जिधर चाहूँगी उधर घूमती हूँ, मुसाफिर अजब हूँ, हवा हूँ हवा में, है ना? तो वो क्या कह रही है कि मैं एक अद्भुत यात्री हूँ। यात्री पता है ना आप लोगों को, रास्ते से जाने वाले को यात्री कहते हैं ना। तो वो कह रही है कि मैं एक अद्भुत यात्री हूँ, मेरा जहाँ जाने का मन होता है मैं उधर चली जाती हूँ। मतलब वो कह रही है कि मेरा मन जहाँ जाने के लिए होता है और मुझे जहाँ पे जाना जाना है वहाँ पे मैं चली जाती हूँ। न कोई मुझे यहाँ पे मना कर सकता है, ना कोई मुझे बुला सकता है। मैं खुद की खुद जहाँ चाहूँ वहाँ पे मुक्त विहार कर सकती हूँ। बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे देखो हवा का जो चित्र हुआ है वो भी सफ़ेद के लाइन में बताया गया है कि हवा यहाँ पे बात कर रही है और वो कह रही है कि मैं वापस आपको बताती हूँ। वो कह रही है कि मैं एक बसंत ऋतु में बहने वाली हवा हूँ। सब लोगों को वो कह रही है कि मैं एक अनोखी हवा हूँ और मस्त मौला हूँ। किसी भी प्रकार की उसे कोई चिंता नहीं है। वो कह रही है कि मुझे कोई किसी प्रकार की चिंता नहीं है, ना ही मुझे किसी का डर है। वो कह रही है कि ना ही मुझे किसी का डर है, मैं एक अद्भुत यात्री हूँ। वो क्या कह रही है कि मैं एक अद्भुत यात्री हूँ, मेरा जहाँ जाने का मन होता है मैं उधर चली जाती हूँ। यहाँ पे वो कह रही है कि मेरा मन जहाँ जाने को होता है वहाँ मैं चली जाती हूँ। समझ में आ गया बच्चों? मैंने अभी यहाँ पे आपको जो हमारा पहला पद है उसका मैंने पूरा अर्थ बताया है, पढ़ के भी आपको मैंने यहाँ पे दिखाया है। समझ में आ गया?
बच्चों, बहुत ही आसान है और एकदम सरल है। जैसे उन्होंने बताया है उसी तरह से आपको अर्थ लेना है। बस कुछ यहाँ पे शब्द है, उनके अर्थ दिए हैं, वो आपको ध्यान में रख के उसका अर्थ जो है वो आपको लगाना है। चलो, तो आपको समझ में आ गया इसका अर्थ। आगे वाले पद की ओर हम चलते हैं। देखो, अभी वो कह रही है, क्या कह रही है, देखो यहाँ पे, चढ़ी पेड़ महुआ थपाथप मचाया, गिरी धम से फिर चढ़ी आम ऊपर, उसे भी झकोरा, किया कान में कू उतर कर भागी मैं, हरे खेत पहुंची वहां गेहूं में, लहर खूब मारी, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ। देखो, बहुत ही अच्छा यहाँ पे अर्थ बताया है उन्होंने। ये भी दूसरा वाला पद जो है वो भी बहुत मस्त है, उसका मैं अभी आपको अर्थ बताती हूँ। जैसे कि देखो, यहाँ पे हवा आगे क्या बोल रही है, मैं महुए के पेड़ पर जा चढ़ी। महुए महुए के पेड़ पर मैं जा चढ़ी। महुआ एक प्रकार का वृक्ष है, बराबर ना? एक प्रकार का वृक्ष है। मैंने अर्थ बताया है महुआ का कि एक प्रकार का वृक्ष। तो हवा क्या कर रही है, देखो अभी यहाँ पे कि मैं महुए के पेड़ पर चढ़ी। हवा, मैं एक महुए के पेड़ पर चढ़ी और मैंने उसके पत्तों को खूब हिलाया। हवा ने क्या किया, उस महुए के पेड़ पर वो चढ़ी और उसने क्या किया, उन उसके जो पेड़ के जो पत्ते हैं उनको खूब वहां पे हिलाया। पत्तों से थप थप की आवाज आई। देखो कितना अच्छा यहाँ पे अर्थ है कि वहां से थप थप की कहाँ से आवाज आ गई है। जब वो हवा उस पेड़ के ऊपर चढ़ी है और उस पेड़ को खूब से हिलाने लगी है, तभी क्या हुआ, उन पत्तों की आवाज कैसे आने लगी है, थप थप करके आवाज आई है। मैं धम से नीचे गिरी। देखो यहाँ पे क्या है, मैं धम से नीचे नीचे गिरी, फिर मैं आम के पेड़ पर चढ़ी। देखो वो पहले एक महुए के पेड़ पे चढ़ी थी, वहां पे उसने क्या किया, उस महुए के पेड़ के जो पत्ते थे उनको खूब हिलाया और जब वो हिला रही थी और तभी उनके पत्तों से थपाथप की आवाज आई। फिर वहां से वो नीचे गिर गई और नीचे गिरकर फिर वो क्या हो गई, आम के पेड़ पर चढ़ गई। ये हवा यहाँ पे बता रही है कि फिर वो क्या हो गई, आम के पेड़ के ऊपर चढ़ गई।
उसे खूब झकोरा। झकोरा का मतलब क्या है? झोंका। उसने क्या किया? उस आम के ऊपर चढ़कर बहुत ही झोंके लिए वहां पे। उसने क्या किया? बहुत ही खूब झकोरा। उसके कान में कू कहा। उस पेड़ के कान में उसने क्या कहा? कू कहा और वहां से भाग चली। देखो कितनी मस्त आ, मतलब ये कल्पना है कि हवा बोल रही है और जो हवा है वो कहाँ कहाँ जाती है, क्या क्या करती है और किस तरह से करती है, वो सारी बातें जैसे मानो हमें बता रही है वो हवा। जैसे हम कुछ कार्य करते हैं तो किसी को बताते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, कुछ शब्द डाल देते हैं ताकि उसका वाक्य पूरा बन जाए। इसी तरह से ये हवा जो कह रही है वो इस कविता में हमें बताया गया है, बहुत ही सुंदर है। जैसे कि हवा कह रही है कि वो क्या क्या करती है, कहाँ कहाँ जाती है, वो किसी से बिना पूछे किधर भी घूमती रहती है, उसे किसी की चिंता नहीं होती है, किसी का डर नहीं होता है, वो जहाँ जाना चाहती है वहाँ वो घूमती रहती है। समझ में आ रहा है ना बच्चों? हाँ, तो अभी वो क्या कर रही है कि उससे उसके कान में वो क्या कर रही है, कू कहा और वहां से भाग चली। जैसे कि देखो, ऐसे कोई खुद के काम में कोई व्यस्त रहता है तो आपको अगर मस्ती सूझती है तो आप कभी-कभी उसे डराते हो। उसी तरह से हवा एकदम अनोखी हवा है तो वो यहाँ पे ऐसा कर रही है। उसने क्या किया, कान में जाकर कू कहा और वहां से वो भाग चली। उसके बाद में गेहूं के खेत में पहुंची। वो कहाँ पहुंची देखो, गेहूं के खेत में वो पहुंच गई और वहां गेहूं की बालियों के बीच में बहुत देर तक लहराती रही। देखो मैंने यहाँ पे आपको बालियों का अर्थ बताया था। क्या है बालियों का अर्थ? जो गेहूं के ऊपर जो अनाज के जो दाने आते हैं ऊपर, उन्हें बालियां कहा जाता है। समझ में आ गया? नहीं बताया होगा तो भी अभी आप लिख के ले लो। चलो, तो यहाँ पे अभी हवा क्या कर रही है, हवा क्या कह रही है कि वो कहाँ से घूम रही है, वहां से उसने कू करके वो उतर भागी और हरे खेत पहुंची, जहां पे गेहूं के लहर वो खूब मारी। मतलब वहां गेहूं था और गेहूं की बालियां ऐसे झूमते हैं हवा में।
मतलब वो झूमते रहते हैं तो वही हवा उनके बीच बीच में जाकर वहाँ से घूम रही थी। तो यहाँ पे हवा ने दूसरे पद में ये बताया है कि वो दूसरे पद में उसने क्या किया। देखो, ध्यान में रखिए, पहले पद में उसने कहा है कि मैं बसंत ऋतु में बहने वाली हवा हूँ, मैं बहुत ही अनोखी हवा हूँ, मुझे जहाँ जाना चाहता है मैं वहाँ घूमती रहती हूँ, मुझे किसी की कोई चिंता नहीं है, कोई भी डर नहीं है और मुझे कोई पूछने वाला भी नहीं है मैं कहाँ जा रही हूँ और कहाँ आ रही हूँ। समझ में आ गया? और दूसरे पद का मैंने आपको अर्थ क्या बताया है कि हवा क्या कर रही है कि पहले मैंने सबसे क्या कहा के किया कि चढ़ी पेड़ महुआ थपाथप मचाया। सबसे पहले वो एक महुए के पेड़ पेड़ पे चढ़ गई, फिर उसने उन पेड़ के ऊपर जाके उसने पत्तों को खूब हिलाया और हिला के पत्तों से थपाथप की आवाज़ आ गई और मैं वहाँ से, मैं धम से नीचे गिर गई। फिर मैं आम के पेड़ पेड़ पर चढ़ गई। उसके आ, उसके बहुत से उसने झोंके लिए वहाँ पे, है ना, झकोरे, झकोरा मतलब झोंका लिया, झकोरे किए। उसके बाद में उसके कान में उसने कू कहा और वहाँ से वो भाग चली। उसके बाद वो गेहूँ के खेत में पहुँची और गेहूँ के खेत में पहुंचकर वहाँ गेहूँ के बालियों के बीच में से उसने बहुत सी लहर मारी। जैसे कि हम बाहर घूमने जाते हैं तो घूम फिर के आते हैं ना, उसी तरह से वो हवा उस गेहूँ के खेत में बालियों के बीच बीच में घूमकर आ गई। तो ये दूसरे पद तक ये मैंने आपको अर्थ बताया है, बहुत ही आसान है, ध्यान में रखिए बस। महुआ मतलब किसी एक वृक्ष के ऊपर, फिर वो आम के पेड़ के ऊपर चढ़ी थी, उसके बाद वो आम के पेड़ के ऊपर से उतरकर वो गेहूँ के खेत में पहुँची और गेहूँ के खेत में उसने क्या किया, बहुत सी वहाँ पे लहर मारी, खूब लहर मारी, मस्त वहाँ पे घूम रही है। देखो हवा है, हवा है ये तो वो कहीं पे भी घूम सकती है, आपको तो पता है, इसलिए वो बता रही है कि मैं कितनी आज़ाद पंछी तरह से घूम रही हूँ, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती रहती हूँ, जो करना चाहती हूँ वो मैं यहाँ पे कर रही हूँ, ऐसा यहाँ पे हवा बता रही है। समझ में आ रहा है ना बच्चों? बहुत ही आसान है, मैं बार बार दोहरा रही हूँ आपको ताकि आपको समझ में आ जाए। तो चलो पहला पद भी हो गया। पहले पद में वो बसंत ऋतु की हवा के बारे में बता रही है। दूसरे पद में उसने कहा है कि वो कहाँ कहाँ गई है और उसने क्या क्या किया है और किस तरह से क्या क्या काम उसने किया है। बराबर है, समझ में आ गया?